गुड मॉर्निंग गाइस, आज है 27 जनवरी और 27 जनवरी के the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है विसिएटेड। इसका मतलब होता है बिगाड़ना या वर्सन को कहा जाता है विसिएटेड। किसी की क्वालिटी, क्वालिटी को ख़राब करना, उसको दूषित करना, जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा जो एक खाना है इसको बिल्ली ने ख़राब कर दिया है, ठीक है, तो ये होता है विसिएटेड। या फिर किसी की इमेज को स्पॉइल करना, ब्लेमिश करना, उस पर दाग धब्बे इस टाइप का लगाना, ठीक है, तो ये होता है। To reduce the value और क्वालिटी ऑफ समथिंग और समवन, ठीक है, किसी चीज़ की या किसी पर्सन की इमेज को ख़राब करना, इम्पेयर करना या उसे डी वैल्यू करना, ठीक है, डिफाइल, डेटीरियोरेट, अंडरमाइन, ये इसके सिनोनिम है। इनका मतलब ही क्या होता है, दूषित करना। डिफाइल मतलब दूषित करना होता है, ठीक है, तो ये होता है। डेटीरियोरेट खराब करना, इम्पेयर ये भी इसका एक सिनोनिम है, खराब करना। मार होता है, इसका मतलब बिगाड़ना या हानि पहुंचाना, खराब करना, आघात पहुंचाना, ये होता है मार, तो ये भी इसका एक सिनोनिम है। antonyms है इसका अमीलियोरेट, क्योर, हील, हेल्प, ये इसके antonyms है। अमीलियोरेट सुधार, सुधार को कहा जाता है किसी चीज़ में सुधार करना। हील मीन्स भी क्या होता है, सुधार होना, कोई हेल्थ है किसी की ख़राब हो रखी है उसको उसमें सुधार आना, ठीक है, तो ये होता है। एग्जाम्पल इसका स्मोकिंग विसिएट्स द एयर, धूम्रपान हवा को ख़राब करता है या हवा को दूषित करता है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है पंक्टिलियसली। इसका मतलब होता है बारीकी से या फिर केयरफुली को कहा जाता है पंक्टिलियसली। अगर कोई चीज़ आप काफ़ी ध्यानपूर्वक करो, ठीक है, या सूक्ष्मता से करो, पूरी बारीकी से करो, सतर्कतापूर्वक, वो होता है पंक्टिलियसली। जिंजरली, मिटिकुलसली, एग्जैक्टली, ये इसके सिनोनिम है। जिंजरली मतलब काफ़ी सावधानी से, ठीक है, एहतियाती से या फिर काफ़ी डरते डरते सावधानी से, ये होता है जिंजरली। मिटिकुलसली जो क्या है, काफ़ी सूक्ष्मता से या पूरी बारीकी से ध्यानपूर्वक, ये होता है मिटिकुलसली। थोरोली, प्रिसाइजली, ये इसके सिनोनिम है। antonyms है इसका केयरलेसली या केयरलेस, इजी गोइंग, स्लैपडैश, ये इसके antonyms है। स्लैपडैश मतलब लापरवाही से, ठीक है, तो ये भी इसका एक सिनोनिम है या antonyms है। एग्जाम्पल इसका she observed the rules punctiliously, उसने जो रूल है, जो नियम है, कानून है, उनको बारीकी से ऑब्जर्व किया, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है वेस्टीज। इसका मतलब होता है निशान या मार्क को कहा जाता है वेस्टीज, जो किसी चीज़ का मार्क है या निशान है या अवशेष है, जैसे अ वेस्टीज ऑफ ट्रूथ, सच्चाई की निशानी, ठीक है, या फिर a vestige of ancient kingdom, जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा, ये कुछ खंडहर है, उसके वेस्टीज है वहाँ पे बचे हुए, तो कोई किसी चीज़ की कोई निशानी है या मार्क है, रेमनेंट है, रेलिक है, रिमेंस है, ये इसके सिनोनिम है। इनका मतलब क्या होता है? कोई निशानी। रेलिक मतलब कोई अवशेष, ठीक है। रेसिड्यू, इसका मतलब भी क्या होता है? अवशेष, तो ये इसके सिनोनिम है। antonyms इसका एम्प्टी, अब्सेंस, ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, there is not a vestige of truth in the rumour. जो रूमर था, जो अफवाह थी, उसमें सच्चाई की कोई निशानी नहीं थी, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है ऑनस्लॉट। इसका मतलब होता है हमला या मारधाड़ को कहा जाता है ऑनस्लॉट, या किसी को किसी पर अटैक करना, ठीक है, किसी का विरोध करना, आक्रमण करना, ठीक है, धावा बोलना, ये होता है ऑनस्लॉट। या किसी के खिलाफ कैंपेन चलाना, स्ट्राइक करना, ठीक है, किसी के घर पे रेड डालना, इन्वेजन करना, किसी पर, किसी को इन्वेजन मतलब किसी पर आक्रमण करना या उसकी कुछ चीज़ों को कब्जा लेना, ठीक है, इस टाइप का सेंस देता है onslaught. On set, on rush, strike, ये इसके सिनोनिम है। ऑन रस मतलब किसी पर हमला करना या धावा बोलना, ऑन सेट भी सेम मीनिंग देता है। ऑन सेट का मतलब प्रारंभ भी होता है, तो ध्यान देना, प्रारंभ भी ये एक मीनिंग देगा, किसी चीज़ का प्रारंभ या आरंभ, ठीक है। जैसे ऑनस्लॉट अगेंस्ट द रेबल्स, जो रेबल्स थे, जो विद्रोही थे, उनके खिलाफ हमला या उनके खिलाफ कोई विद्रोह, ठीक है, तो विद्रोह को कहा जाता है, या किसी का विरोध, ये होता है। ऑनस्लॉट ऑफ मेल, मेल की जो बौछारें आ गई, ठीक है, उन्होंने अटैक कर दिया, मतलब एक साथ जब बहुत सारे बौछार चले तो इस टाइप का सेंस देगा। antonyms है इसका withdrawal, retreat, escape, exit. Exit मतलब बाहर निकलना, यहाँ पे क्या है, आक्रमण करना या प्रारंभ करना, एग्जिट खत्म हो रहा है या आप वापस ले रहे हो, रिट्रीट वापस लेना, स्केप बचना, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका an onslaught on the enemy troops, एक हमला या एक धावा जो इनेमी है, जो दुश्मन ट्रूप्स हैं उस पर, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है फिनेस। इसका मतलब होता है चालाकी या क्लेवरनेस को कहा जाता है फिनेस, जो किसी प्रकार की कौशलता है या स्किल है, एड्रोइटनेस है, ठीक है, समझदारी है, या फिर सिचुएशन को हैंडल करने की जो क्षमता है, skill in handling a highly sensitive situation, ठीक है, या कोई आर्टफुल मैनेजमेंट है आपके पास, ज़बरदस्त स्किल है चीज़ों को आ, आ, अच्छे ढंग से मैनेज करने की, वो होता है फिनेस। जैसे हमारे विदेश मंत्री हैं, उनके पास एक एक्सेप्शनल डिप्लोमेटिक फिनेस है, ठीक है, एक असाधारण कूटनीतिक कुशलता है उनके पास, तो ये होता है फिनेस। एक्सपर्टाइज, पनास, स्ट्रैटेजम, ये इसके सिनोनिम है। पनास मतलब कोई युक्ति है जो, या फिर स्टाइलिश को कहा जाता है पनास। स्ट्रैटेजम जो आपके पास कोई ट्रिक है, तो ये इसके Synonym है। इसे आप फाइननेस से कंफ्यूज मत करना। फाइननेस मतलब क्या होता है? जो किसी की, किसी चीज़ की क्वालिटी होती है उसके फाइन होने की, मतलब उसकी जो उत्कृष्टता है या उसकी जो सूक्ष्मता है किसी वस्तु की। और यहाँ पे क्या हो रही है, फिनेस का मतलब जो किसी की जो बुद्धि है उसकी जो उत्कृष्टता है, ठीक है। तो यहाँ पे बुद्धि की बात हो रही है, कोई स्किल की बात हो रही है। और फाइननेस क्या होता है, जो किसी चीज़ की उत्कृष्टता दिखाती है, उसकी क्वालिटी को दिखाता है, ठीक है। तो ये होता है, थोड़ा सा अंतर है, ध्यान देना। antonyms है इसका इनएप्टीट्यूड, अकुशलता को कहा जाता है, ठीक है। इनकम्पिटेंस, इनएप्टनेस, इनका मतलब ही जो अकुशल है, ठीक है। तो इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, she managed that situation with great finesse, उसने उस स्थिति को एक ज़बरदस्त तरीके से या एक ज़बरदस्त कौशलता से संभाला, ठीक है, या मैनेज किया। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है कैटेक्लिज्मिक, इसका मतलब होता है प्रलय संबंधी या डिजास्ट्रस को कहा जाता है कैटेक्लिज्मिक, जो डिस्ट्रक्टिव है, ठीक है, या डिजास्ट्रस है, वो होता है कैटेक्लिज्मिक। ट्रेजेडी, क्लेमेटस, कैटास्ट्रॉफिक, ये इसके synonym है। क्लेमेटस मतलब जो आपके लिए काफ़ी घातक है, ठीक है, या प्रलयकारी है, वो होता है क्लेमेटस। इसका नाउन फॉर्म होता है कैलेमिटी, मतलब जो विपदा आती है या किसी प्रकार की जो दुर्घटना है, आपदा है, आपदा को कहा जाता है कैलेमिटी। और क्लेमेटस जो आपके लिए घातक है, ठीक है, दुखदाई है, तो ये होता है कैटास्ट्रॉफिक, ये प्रलयकारी है। वैसे ही फैटल होता है जो घातक है आपके लिए, फेटफुल जो काफ़ी घातक है, प्रलयकारी है, रियूनस होगा, ठीक है, डिस्ट्रक्टिव, डिजास्ट्रस, ये इसके synonym है। antonyms है इसका जो आपके लिए फॉर्चुनेट है, काफ़ी अच्छा है, बेनिफिशियल है, लकी है, ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, the second world war is one of the biggest cataclysmic in the twentieth century. द्वितीय विश्व युद्ध ट्वेंटियथ सेंचुरी का सबसे बड़ा प्रलयकारी था, ठीक है, या प्रलयकारी है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है एवर्स, इसका मतलब होता है असहमत या विरुद्ध को कहा जाता है एवर्स, मतलब जो किसी चीज़ को स्ट्रॉन्ग डिसलाइक को कहा जाता है एवर्स, जो किसी चीज़ को बिल्कुल नापसंद करे या घृणा करे उस चीज़ से, ठीक है, घृणा मतलब उसका बिल्कुल प्रबल विरोधक है जो, ठीक है, वो होता है एवर्स। किसी चीज़ का अपोज करना, होस्टाइल होना किसी चीज़ के लिए, या लोथ किसी चीज़ से घृणा करना, ठीक है, किसी के लिए एंटीपैथेटिक होना, मतलब किसी का बिल्कुल पसंद ना करना, ये होता है एवर्स। जैसे there are many heroes in Bollywood who are averse to publicity, जो बिल्कुल जो पब्लिसिटी है उसके बिल्कुल विरोधक हैं, ठीक है ना, वो पब्लिसिटी बिल्कुल नहीं करते, तो इस चीज़ को कहा जाता है एवर्स, जो क्या है किसी चीज़ का बिल्कुल एंटीपैथेटिक है, ठीक है, उसका बिल्कुल विरोधक है, इनिमिकल है, अनफेवरेबल है, तो ये इसके synonym है।
antonyms है इसका जो फेवरेबल है, आपके लिए फ़ायदेमंद है, इंक्लाइंड है, जिसके तरफ आप झुकते हो, झुकाव है, कीन है, ईगर है, किसी चीज़ के लिए आपके अंदर जो उत्सुकता है, कीन मतलब उत्सुकता, ईगर भी क्या हो, उत्सुकता, तो ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, my father is averse to people smoking cigarettes in the car. जो मेरे फादर हैं वो बिल्कुल विरोधी हैं या फिर बिल्कुल स्ट्रॉन्ग डिसलाइक करते हैं, बहुत ज़्यादा घृणा करते हैं उनसे जो कार में सिगरेट पीते हैं, ठीक है। इमेज में भी दिख रहा होगा कुछ ऐसा ही है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है ट्रकुलेंट। इसका मतलब होता है लड़ाकू या ईगर टू आर्ग्यू और फाइट, जो लड़ने के लिए बेताब रहे या उतारू रहे, ठीक है, उसे कहा जाता है ट्रकुलेंट। जैसे रॉक है, ये क्या है, रॉक है, तो ये कैसा है, काफ़ी ही he has a truculent attitude, इसके पास एक लड़ाकू एटीट्यूड है, ठीक है, लड़ने के लिए बेताब लग रहा है ये, ठीक है। पग्नेसियस, बेलीग्रेंट, कॉम्बैटिव, ये इसके synonym है। इनका मतलब ही क्या होता है, जो लड़ाकू होता है, पग्नेसियस जो लड़ने के लिए बेताब रहे, ठीक है, पग्नेसियस लेडी एक लड़ाकू औरत, ठीक है, आपने सुना है, तो इस तरीके से यूज होता है। बेलीग्रेंट, कॉम्बैटिव जो काफ़ी लड़ाकू हो या फिर फाइटर हो, वो होता है कॉम्बैटिव। वार मॉन्गरिंग, मॉन्गरिंग मतलब व्यापार करने वाला, और वार मॉन्गरिंग जो क्या करे, लड़ाई या लड़ने को बेताब रहे, ठीक है। क्वेरलसम, बेलीकोज, वॉर लाइक, ये इसके synonym है, जो लड़ने को तैयार रहे। एक और वर्ड होता है hawkish, H A W K I S H, जो क्या हो, लड़ाकू हो, हाँ, लड़ने को बेताब रहे, जो बस मौका मौका ढूंढता है लड़ने का, उसे कहा जाता है हॉकिस। तो ये इसके synonym है। कंटेशियस होता है, हाँ, क्वेरलसम लड़ना। antonyms क्या है इसका, जो सिविल है, कोऑपरेटिव है, एमिएबल है, एमिएबल मतलब मिलनसार है, अफेबल है, हाँ, सिविल मतलब जो काफ़ी शिष्ट है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, he was truculent and difficult to deal with, वो जो है काफ़ी लड़ाकू है और उससे जो डील है वो करना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है बम्सियस। इसका मतलब होता है अहंकारी या सेल्फ एजर्टिव को कहा जाता है बम्सियस, जो बहुत ज़्यादा घमंडी है, ठीक है, या अहंकारी है, वो होता है बम्सियस। कंसीटेड, एरोगेंट, वांटिंग, ये इसके synonym है। इनका मतलब ही जो अहंकारी है, कंसीटेड मतलब घमंडी, ठीक है, तो ये होता है जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, फुल ऑफ your self होता है, ठीक है। If someone is full of himself मतलब वो अपने आप को ही ज़्यादा समझता है, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंट होता है या वैन ग्लोरियस है, अपने आप पर बहुत ज़्यादा गुमान करता है, वैन ग्लोरियस मतलब गुमान करना। ईगोटिस्टिक है, ठीक है, घमंडी इंसान। और एक ऐसा वर्ड होता है प्रीसम्पचुअस, इसका मतलब भी क्या होता है, जो अहंकारी है, प्रीसम्पचुअस, तो ये भी इसका एक synonym है। बोस्टफुल है, सिर्फ अपनी तारीफें करते रहता है, बोस्टफुल मतलब डेंगे हाँकने वाला, स्वैगरिंग है, तो ये होता है बम्सियस।
Antonyms है इसका हम्बल, जो काफ़ी नरम उसका है, ठीक है, विनम्र है, मॉडेस्ट है, मॉडेस्ट मतलब विनम्र, जेंटल है, इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका I don't like his bumptious behaviour, मुझे उसका अहंकारी रवैया पसंद नहीं आया या उसका जो घमंडी स्वभाव था वो पसंद नहीं आया, तो इसका एग्जाम्पल है। तो गाइज आज की पहली ईडियम है एज सेफ एज हाउसेस, मतलब जो बहुत ज़्यादा सुरक्षित है, वेरी सेफ है, वो होता है एज सेफ एज हाउसेस। जैसे एग्जाम्पल है I have locked the door, they are as safe as houses, मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया है और वो बहुत अच्छे से सुरक्षित हैं, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है स्ट्रेट एरो, इसका मतलब होता है एन ऑनेस्ट और ट्रस्टवर्थी पर्सन, जिस पर आप विश्वास कर सको, एक ईमानदार इंसान को कहा जाता है स्ट्रेट एरो। जैसे Jim is a straight arrow, जो जिम है वो काफ़ी ऑनेस्ट है या ईमानदार है, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है बी इन सेवेंथ हेवन, इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली हैप्पी, बहुत ज़्यादा खुश होने को कहा जाता है be in seventh heaven. Example इसका I have been in seventh heaven ever since I got engaged, जब से मेरी सगाई हुई है तब से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है फिफ्थ व्हील, इसका मतलब होता है अ सुपरफ्लुअस पर्सन, मतलब एक जिसकी ज़रूरत नहीं है या अनावश्यक पर्सन को कहा जाता है फिफ्थ व्हील, ठीक है, जो बस ऐसे ही है साथ में, क्योंकि अगर किसी गाड़ी पे पांच व्हील लगाते हैं हम, चार व्हील लगता है किसी भी फोर व्हीलर पे, ठीक है, अब आपने पांचवा लगा दिया तो उसको क्या करोगे आप साइड में रखोगे, क्योंकि लग तो कहीं फिट तो होगा नहीं वो कहीं पे, तो उसको क्या करोगे आप छत पे डालोगे या पीछे सीट में डालोगे, तो मतलब वो बेकार ही है, तो उसे कहा जाता है फिफ्थ व्हील, ठीक है, अगर कोई पर्सन किसी के लाइफ में इस तरीके का है। जैसे एग्जाम्पल है I am not really part of your group, if I come to the party I will just be a fifth wheel, मैं इस इस ग्रुप का, मैं वास्तव में इस ग्रुप का पार्ट नहीं हूँ, अगर मैं पार्टी में आता हूँ तो मैं क्या है एक सुपरफ्लुअस पर्सन रहूँगा, मतलब एक अनावश्यक पर्सन रहूँगा, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइज अब देखते हैं हम रूट वर्ड बेस्ड vocabulary. तो आज हम क्या देखेंगे, जैसे ए डी हो गया, ए आई हो गया, ए एफ हो गया, A G, A P, A S, A T, ये क्या होते हैं, इन सब का मतलब अगर किसी वर्ड के सामने आते हैं तो लगभग क्या क्या दिखाता है, जो उसका सेंस निकलता है, मीनिंग निकलता है, वो निकलता है जैसे टू फॉरवर्ड, या आपके पास नहीं है, अब वो फॉरवर्ड हो चुकी है, आगे चली गई है, मतलब अब क्या है, आपके पास कोई पावर नहीं रही है, ठीक है, मतलब क्या है, अब आप अकेले रह चुके हो, ठीक है।
अब यहाँ पे जो रूट वर्ड है वो क्या है? अबैंडन है। इसका मतलब क्या होता है? पावर। अब आपके पास से पावर अगर आगे चली जाए, ठीक है, टू या टूवर्ड किसी की तरफ या नियर, किसी चीज़ को आगे बढ़ाना या किसी को किसी की तरफ जाना, इस टाइप का सेंस दिखाता है। ठीक है, अब जैसे वर्ड है अबेंडन, इसका मतलब क्या होता है?
टू लीव समबडी, किसी को छोड़ने को कहा जाता है अबेंडन, ठीक है, कि या फिर आपने, आपके पास कोई दोस्त थे, आपने उनको अबेंडन कर दिया, आपने छोड़ दिया, ठीक है, आगे निकल गया आप, तो ये होता है अबेंडन, किसी को छोड़ देना।
टू लीव समबडी।
अगला वर्ड है अबेट, इसका मतलब क्या होता है, टू बिकम लेस इंटेंस और सीवर, किसी चीज़ का मंद पड़ने को कहा जाता है अबेट। अगर कोई चीज़ क्या हो रही है, यहाँ पे बी ए टी आर ई है, यहाँ पे बेटर है, इसका मतलब क्या होता है बीट, मतलब किसी को मारना, ठीक है। तो अगर आप जो है, अगर अबेट मतलब क्या होता है, आ, किसी चीज़ की जो इंटेंसिटी है उसका कम होना, मंद पड़ना, ठीक है। अब जैसे कि कोई तूफान है, ठीक है, तूफान आ रखा है, अब उसने चारों तरफ क्या है, बहुत ज़्यादा तबाही कर दी है। अब क्या हो गया है, अब वो अब बैट हो गया है, अब वो मंद पड़ गया है, मतलब उसकी पिटाई हो गई है। बैटर आया है मतलब पिटाई की गई है, आगे ए भी लग गया मतलब उसको बहुत और आगे तक पिटाई कर दी गई, उसकी आगे तक पिटाई की गई, मतलब उसको और ज़्यादा मंद कर दिया गया है। तो ये होता है अबैट, किसी चीज़ का मंद पड़ना, उसकी इंटेंसिटी का कम पड़ना, कम होना, ठीक है, ये होता है किसी चीज़ की इंटेंसिटी का कम होना। अगला वर्ड है अबैटमेंट, ये भी सेम मीनिंग देता है, कोई वो नहीं है, लेकिन ये क्या है, नाउन है, ऊपर टी ई लगा है तो इस चीज़ पे भी आप ध्यान देना, ये क्या है, कोई वर्ब है, ठीक है, ये आपने देख लिया। नीचे एम ई एन टी है, ये आपने देख लिया, ई एन टी लग गया किसी के पीछे, वो क्या नाउन को दिखाता है, तो ये भी आप ध्यान देना है। तो यहाँ पे क्या है, द एक्ट ऑफ अबेटिंग और रिडक्शन, किसी चीज़ का कम होना, ठीक है ना, तो यहाँ पे भी रूट वर्ड सेम है। अगला वर्ड है अबेट, इसका मतलब क्या होता है, अनकरेज। ऊपर क्या था, अबेट था वो, और ये क्या है, अबेट है, मतलब क्या है, एनकरेज करना या किसी को असिस्ट करना, टू डू समथिंग, कुछ करने के लिए, किसी को उकसाना, ठीक है ना, तो ये होता है अबेट। अब यहाँ पे जो बेटर है बी ई टी ई आर, यहाँ पे रूट वर्ड ये है, इसका मतलब क्या होता है, किसी से अर्ज अर्ज करना, ठीक है, अर्ज ऑन, किसी से रिक्वेस्ट करना, आगे ए भी लग गया, उसको और ज़्यादा उससे रिक्वेस्ट करना, मतलब उसको उकसा देना, ठीक है, बढ़ावा देना, तो ये होता है अबेट। तो ये अंतर है अबेट और अबेट में अंतर है, तो ये ध्यान देना। तो ये हो गया आज के रूट वर्ड। अब गाइज इन वर्ड को देखना ध्यान से, ये पहला वाला क्या है, डिजर्ट, दूसरा भी डिजर्ट है, और तीसरा क्या है, डेजर्ट है। इन तीनों में क्या अंतर है, पहला वाला क्या है, एक नाउन है, ठीक है, दूसरा क्या है, कोई वर्ब है, और दोनों ही जो पहले और दूसरे हैं प्रोनाउंसिएशन तो सेम है, डिजर्ट और डिजर्ट, लेकिन जो इनका मीनिंग है उनमें काफ़ी अंतर है। और जो तीसरा है इसका प्रोनाउंसिएशन भी अलग है, डेजर्ट, ठीक है। ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखोगे, आप लोग लिखते नहीं हो और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं करते हो आप लोग। हाँ, मुझे बिल्कुल भी फील नहीं होता कि मुझे देना चाहिए नहीं देना चाहिए। अगर आप लिखोगे तो मन करेगा लिखने देने का भी, ठीक है। तो आप लोग लिखा करो अगर आपको सही लगता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इनको हल्के में मत लिया करो, ठीक है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।